गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। ओम श्री परमात्मे नमः। अथ श्री शिव पंचाक्षर स्तोत्रम। अब मैं आपके सामने श्री शिव पंचाक्षर स्तोत्र का व्याख्या सहित वर्णन करूंगी। ये मंत्र है ओम नमः शिवाय। जब भी हम कोई मंत्र उच्चारण करते हैं तो हमेशा ओम से शुरुआत की जाती है ताकि उसका अच्छा फल प्राप्त हो। नागेन्द्रहाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। जिनके कंठ में सांपों का हार है, जिनके तीन नेत्र हैं, भस्म ही जिनका अंगराज है और दिशाएं ही जिनका वस्त्र हैं, उन शुद्ध अविनाशी महेश्वर नकार स्वरूप शिव को मेरा नमस्कार है। मंदाकिनी सलिल चंदन चर्चिताय नंदीश्वर प्रमथनाथ महेश्वराय मंदार पुष्प बहुपुष्प सुपूजिताय तस्मै मकाराय नमः शिवाय। गंगा जल और चंदन से जिनकी अर्चा हुई है, मंदार पुष्प तथा अन्य अन्य फूलों से जिनकी सुंदर पूजा हुई है, उस नंदी के अधिपति और प्रमथ गणों के स्वामी महेश्वर मकार स्वरूप शिव को मेरा नमस्कार है। शिवाय गौरी बदनाब्ज भृंग सूर्याय दक्षा ध्वरनाशकाय। शिवाय गौरी बदनाब्ज वृंद सूर्याय दक्षा ध्वरनाशकाय श्रीनीलकंठाय वृषध्वजाय तस्मै शिकाराय नमः शिवाय।
जो कल्याण स्वरूप हैं, पार्वती के मुख कमल को विकसित करने के लिए जो सूर्य स्वरूप हैं, जो दक्ष के यज्ञ का नाश करने वाले हैं, जिनकी ध्वजा में बैल का चिन्ह है, उन शोभाशाली नीलकंठ शिकार स्वरूप शिव को मेरा नमस्कार है। वसिष्ठ कुंभोद्भव गौतमार्य मुनीन्द्र देवार्चित शेखराय चंद्रार्क वैश्वानरलोचनाय तस्मै वकाराय नमः शिवाय। वशिष्ठ, अगस्त्य और गौतम आदि श्रेष्ठ मुनियों ने, इंद्र आदि देवताओं ने जिनके मस्तक की पूजा की है, चंद्रमा, सूर्य और अग्नि जिनके नेत्र हैं, उन वकार स्वरूप शिव को नमस्कार है। यक्ष स्वरूपाय जटाधराय पिनाकहस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तस्मै यकाराय नमः शिवाय। जिन्होंने यक्ष रूप धारण किया है, जो जटाधारी हैं, जिनके हाथ में पिनाक है, जो दिव्य सनातन पुरुष हैं, उन दिगंबर देव यकार स्वरूप शिव को नमस्कार है। पंचाक्षरमिदं पुण्यम यः पठेत् शिव सन्निधौ शिवलोकम वाप्नोति शिवेन सह मोदते। जो शिव के समीप इस पवित्र पंचाक्षर मंत्र का पाठ करता है, वह शिवलोक को प्राप्त करता है और शिवजी के साथ आनंदित होता है। इति श्रीमत् शंकराचार्य विरचितम शिव पंचाक्षर स्तोत्रम संपूर्णम। हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत।